आज हम बिंदियों की बदद से एसोशेटिव प्रॉपर्टी ओफ एडिशन पढ़ेंगे सबसे पहले जैसा कि इस एक स्ट्रिप पर आप देख सकते हैं दो हरे रंग की बिंदिया हैं और तीन नीले रंग की बिंदिया हैं यदि सबसे पहले इन बिंदियों को आपस में जोड़ा जाए तो ये हैं एक, दो, तीन, चार और पांच बिंदिया यदि हमें इन्हें कागस पर दर्शाना हो तो हम इसे लिखेंगे दो, प्लस, तीन, अभी हमने इन्हें आपस में जोड़ा हैं और यहां मैं लिखता हूँ पांच यदि इन्हें के साथ मैं चार और बिंदियों को रखूँ तो अब ये कुल बिंदिया बन गई एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, और नो यदि इन्हें ही कागस पर दर्शाना हो दो, प्लस, तीन के साथ हमने चार बिंदियों और जमकी तो पहने हमारे पास पांच बिंदिया थी उनमें चार बिंदियों और प्लस होई हमारे पास जो कुल बिंदिया आई, वे है, नो आएए, अब इसे किसी और तरीके से देखते हैं अब हम सबसे पहले दो नहीं तीन बिंदिया लेते हैं और उनके साथ चार और बिंदियों को रखते हैं यानि सबसे पहले अब हमने ली हैं तीन बिंदिया उनमें हमने जोड़ी हैं चार बिंदिया तो देखते हैं हमारे पास अभी बंदिया आई हैं एक, दो, तीन, चार, पान, छे और साथ अब हम इन में जो हमारी तीसरी संख्या थी, दो बिंदियों को और जोड़ते हैं तो क्यू valley 3 और 4 को पहले जोड़ा था, इसलिए उने ब्रैकेंट में रखका प्लस, 2 यहां पर हमारे पास, अब हम कुल बिंदिया गिनते हैं एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो तो हमारे पास कुल बिंदिया आई है, नो अब मैं अपने साथ ही से कहूंगा कि इसे थोड़ा जूम करके दिखाए देखिए, यहां हमने पहले दो और तीन को प्लस किया उसके बाद उनमें चार बिंदिया जोड़ी, हमारे पास कुल संख्या आई है, नो नीचे वाली लाइन में, हमने पहले तीन और चार को प्लस किया उसके बाद उसमें दो जोड़ा, तो भी हमारा उत्तर आया, नो इसका अरथात ये है कि दो और तीन को पहले जोड़कर उसमें चार बाद में जोड़ा जाए, या तीन और चार को पहले जोड़कर उसमें दो बाद में जोड़ा जाए, हमारा जो उत्तर है, सेम ही रहेगा, इसी को कहा जाता है associative property of addition उमीद करते हैं इन बिंदियों की मदद से हमने associative property of addition समझा होगा इसे प्रकार से विभिन प्रशनों में बिंदियों को रख कर एक साथ जोड़ने से हम इस associative property के और भी उधारन सीख सकते हैं झाल